हेलो एवरीवन तो आज बना रहे हैं सुपर सॉफ्ट, बिल्कुल मुँह में घुल जाने वाले दही बड़े। इसे हम बनाएँगे बिल्कुल झटपट से। ये बनाना बहुत आसान है। कई बार लोगों की शिकायत होती है कि जब वो दही बड़े बनाते हैं तो उसके बीच में गुठली हो जाती है। तो ये छोटी छोटी गलतियों के कारण होती है। आप छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो ये गलती नहीं होगी और आपके दही बड़े बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले इसको बनाने के लिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने ली है तीन सौ ग्राम उड़द की दाल। इसको मैंने रात में ही भिगो दिया था क्योंकि मुझे सुबह बनाना था। तो ये बहुत अच्छा फूल चुका है तो इसको मैंने अच्छे से धो लिया है। तो लंबे टाइम तक जब ये सोख होता है, जब ये भिगोया जाता है, तब दही बड़े बड़े अच्छे बनते हैं। वैसे पाँच छः घंटे में ये फूल जाता है, लेकिन जब लंबे टाइम तक ये भींगता है, दही बड़े बहुत अच्छे बनते हैं। तो इसको अब हम जो है वो मिक्सी के जार में डाल के और पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे दो बार में पीसूँगी। तो आधा अभी मैं इसे ग्राइंडर जार में डाल दे रही हूँ। इसको डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डालेंगे हम। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा। थोड़ा सा पानी डाल के और ढक्कन लगा के हम इसे पीस ले रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको पीस लिया है, ये देखिए। और वापस से उसी प्रोसेस से हम आ, बाकी की जो दाल है उसको भी पीस लेंगे। यहाँ पे जो आधी दाल बच गई थी उसको भी मैंने पीस लिया है और अब इसे भी हम उसी बर्तन में रखेंगे जिसमें हमने पहले वाले को पीस के रखा है। तो इसमें डाल देंगे इसको और डालने के बाद अब मैं इसमें सबसे पहले डाल रही हूँ एक चम्मच भर के कुटी हुई अदरक, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च और यहाँ पे थोड़ी सी हींग ज़रूर डालेंगे। इन चारों का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसके बिना दही बड़ा जो है वो बिल्कुल अधूरा है, तो इन चारों को ज़रूर डालें। और यहाँ पे नमक भी हमें डालना होगा, लेकिन नमक अभी ना डाल के इसको फेंटने के बाद हम डालेंगे, क्योंकि अभी अगर हम डालेंगे तो ये पानी छोड़ देगा। तो नमक अभी मैं नहीं डाल रही हूँ, मैं बाद में डालूँगी। तो इसको अब हम फेंटेंगे। तो दही बड़े बनाते समय ये वाला प्रोसेस बहुत ज़रूरी है, तो इसे ज़रूर करिए। ये ख़ास ट्रिक है कि आपके दही बड़े कभी भी हार्ड नहीं बनेंगे। तो चलिए इसको फेंटते हैं। तो फेंटने के लिए यहाँ पे देखिए एक सर्विंग स्पून मैंने लिया हुआ है। आप हाथ से भी कर सकते हैं या फिर किसी भी चम्मच से, कलछी से, किसी भी चीज़ से कर सकते हैं। यहाँ पे इसी सर्विंग स्पून से हम एक ही डायरेक्शन में इसे फेंटते जाएँगे और कम से कम इसे सात से आठ मिनट में फेंटूंगी। ये देखिए एक ही डायरेक्शन में इसे बिल्कुल फेंटते जाएँगे हम। ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही हमें फेंटना है। और जब हम इसे फेंट लेंगे ना तो इसका पता कैसे चलेगा, ये बिल्कुल हल्का हो जाएगा, बहुत ही हल्का हो जाता है फेंट लेने के बाद। जब आप अच्छे से फेंट लेते हैं तो ये बहुत हल्का हो जाता है। और मात्रा भी इसकी बढ़ जाती है, जितना हमने शुरू में हम लेते हैं उससे इसकी मात्रा बढ़ जाती है। और एक और चीज़ है जिससे इसका पता चलता है कि अच्छे से हमने इसको फेंटा है कि नहीं। तो यहाँ पे लगभग आठ मिनट हो गए हैं। अब देखते हैं, ये देखिए इसकी मात्रा बढ़ गई है और यहाँ पे अब हम चेक करेंगे कि हमने इसे अच्छे से फेंटा है कि नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे पानी रखा है मैंने, बड़ों को भिगोने के लिए रखा है पानी। तो उसी पानी में मैं इसको ट्राई टेस्ट कर कर रही हूँ। ये देखिए चम्मच से थोड़ा सा डालेंगे हम, ये ऊपर तैरने लगा है। इसका मतलब हमने इसको बहुत अच्छे से फेंटा है और ये हल्का हो गया है। कोई भी चीज़ जब हल्की होती है तो ऊपर तैरने लगती है। अब ये बिल्कुल रेडी है। तो अब यहाँ पे हम इसमें स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे और नमक को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और चलिए अब हम इसको तलते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैंने तेल डाल के गर्म होने के लिए रख दिया था, जो कि तेल हमारा बहुत अच्छा गर्म हो चुका है। पहले हम तेल को बहुत अच्छे से गर्म करेंगे और उसके बाद यहाँ पे लो टू मीडियम पे हमें तलना है। वैसे आँच आप अपने हिसाब से भी देखते रहिए, लेकिन शुरू में तेल को बहुत अच्छे से गर्म करिए, उसके बाद इसे मीडियम फ्लेम पे कर दीजिए और तभी हम वड़ों को इसके अंदर डालेंगे। यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा हाथों में लेके अब हम तलने के लिए डाल रहे हैं इसमें। ये देखिए इसको इस तरह डालते जाएंगे हम। ये देखिए इसको डाल दिया है और ये बहुत ही हल हल्का, बहुत ही हल्का हुआ है, मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा इसका। आप देखेंगे यहाँ पे इसको डाल दिया है और ये देखिए बिल्कुल चलाते हुए इसे उलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक हम तलेंगे। ये देखिए और बिल्कुल चारों तरफ से बराबर सा इसका कलर आ जाएगा। बिल्कुल चलाते हुए इसे तलिए। यहाँ पे देखिए ये गोल्डन ब्राउन होने लगा है, ये देखिए। और यहाँ पे ये हो चुका है, तो अब हम निकाल लेंगे और वापस से फिर से एक बार और हम इसी प्रोसेस से डालते जाएंगे। इसको अब हम यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने पानी लिया हुआ था इस भगोने में। अब इस इन वड़ों को हम इस पानी में डाल देंगे, क्योंकि वड़े हमारे अभी गर्म हैं तो इसलिए पानी को मैंने नॉर्मल लिया हुआ है। तो इसके अंदर डालेंगे तो वड़े हमारे बहुत अच्छे से फूल जाएंगे, क्योंकि वड़े गर्म हैं। यहाँ पे इसको डाल के और थोड़ा सा इस तरह दबाते हुए पानी के अंदर इसे कर देंगे, या फिर अगर डूब नहीं रहा तो कोई भारी सा बर्तन इसके ऊपर रखिए जो कि थोड़ा सा उस पर दबाव बनाए अंदर की तरफ और वो बहुत अच्छे से पानी के अंदर भींग जाए। यहाँ पे इसको डाल दिया है मैंने और अब थोड़ा सा इसको फूलने देते हैं, ढक देते हैं। यहाँ पे देखिए तब तक चलिए अब दही को देख ले रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने लिया है दही। अब इस दही को एक बर्तन में जितना हमको चाहिए उतना मैं ले ले रही हूँ। ये देखिए दही को लेके अब इस दही को लेने के बाद हम फेंटेंगे।
तो बहुत ही अच्छे से इसको फेंट लेना है। ये देखिए, इसको बहुत ही अच्छे से फेंट लेंगे हम। और चलिए, अब फेंटने के बाद इसमें डाल रहे हैं स्वाद के हिसाब से नमक। और नमक डालने के बाद अब चलिए इसकी प्लेटिंग करते हैं। अब यहाँ पे जो बड़े हैं वो बहुत अच्छे से फूल चुके हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। तो हम हल्के हाथों से इनका पानी निचोड़ेंगे, क्योंकि हमको प्लेटिंग करनी है तो पानी हल्के हाथों से निचोड़ेंगे इसका। ये देखिए, इसी तरह निचोड़ के एक प्लेट में हम रखते जाएँगे। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इनको रख दिया है और इसके ऊपर से हम डाल रहे हैं ये फेंटी हुई दही। देखिए, दही को अच्छे से डाल देंगे, क्योंकि दही बड़े हैं तो दही अच्छे से डालेंगे। तो दही को डाल दिया है और इसके ऊपर से अब हम डाल रहे हैं हरी चटनी। ये वही हरी चटनी है जो आमतौर पे खाने पे हम घर पे बनाते हैं, तो वही वाली चटनी है। और इसके बाद डाल रहे हैं इमली की चटनी। इमली की चटनी का जो टेस्ट है वो दही बड़े में बहुत अच्छा आता है, तो इमली की चटनी डालेंगे। और इसके ऊपर से मैं डाल रही हूँ भुना जीरा पाउडर। ये देखिए, इसको भी डाल दिया है। आप यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपको और तीखा चाहिए तो, क्योंकि अंदर हमने तीखा ऐड किया है इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। और इसके ऊपर से स्प्रिंकल कर रहे हैं यहाँ पे काला नमक। ये देखिए, इसको भी डाल दिया है। और ये हमारा जो दही बड़ा है वो बन के बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे मैं आपको काट के भी दिखा रही हूँ। ये देखिए कि ये कितना सॉफ्ट है। ये देखिए, इसको काट दिया है। ये देखिए, काटते के साथ ये टूटने जैसा लगा है, मतलब ये कितना सॉफ्ट है आपको देख के ही लग रहा होगा। बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है ये, बहुत ही फ्लफी, बहुत टेस्टी। तो इस प्रोसेस से एक बार ज़रूर बना के देखिए, आपके दही बड़े बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे और आप हमेशा इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। तो बताइएगा आज की वीडियो आप सबको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप मुझे फेसबुक से देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को ज़रूर फॉलो करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.